हेई गाइज वाटसब वेलकम बैक और अभी अभी यारे काफी एकसाइटिंग न्यूस सामने आई है और वो आई है जीओ की तरफ से और जीओ ने अपने अपने यहाँ पर यहाँ पर उससे पहले पहले यहाँ पर इंडिया में जीओ ने अर अनाउंस कर दिया है और जिन लोगों को नहीं पता है कि अर अपने पेस पहन सकते हैं और जैसे अपने आपकी स्मार्ट वॉचिस रहती है उसमें आपकी नोटिफिकेशन आ जाती है आपके फोन के यानि कि अगर आप मुवी देखना चाहते हैं लाहर स्क्रीन पर असली टीवी नहीं होगा आपका एक तरह से प्रोजेक्शन होगा आपके ग्लासिस में और आपको लगेगा कि असली टीवी है तो उस तरह से आप मुवी देख पाएंगे वीडियो कॉंफरेंसिंग कर पाए कि वह सामने वाला बंदा है वीडियो कॉंफरेंसिंग वागेरा कर आपको कोई laptop, mobile phone आपको असे रखने की जरूरत नहीं होगी तो यह वीडियो कॉंफरेंसिंग के लिए वीडियो काम में अने वाला और उसके लावाद जैसे जी नहीं दिखाया था कि अगर आप ताज महल तो आपको इसमें वो जो सारा experiences वगरा है वो आपको मिल जाएगा तो थोड़ा बहुत VR जैसा काम भी कर रहा है लेकिन यह जो चीजे है यह मुझे एक्साइटमेंट इसलिए लगती है क्योंकि मेरे हिसाब से AR और VR वो आने वाले टाइम में एक future है और वो सकता है आने वाले टाइम में यह आपके मुबाईल फोन को भी रिप्लेस कर दे अभी यह वाला जो ग्लास है यह आपके मुबाईल फोन से अटाच होगा तो यह काफी चीज है कि जितनी processing power रहेगी वो आपके मुबाईल फोन की use होगी तो इसमें आपको एक display दिया गय है या फिर वो भी आपके मुबाईल फोन से यह power रहेगा नहीं इसमें field of view के बारे में बात हुआ है कि कितना area यह जो आपको कवर करेगा यानि कि अगर आप देख रहे हैं किसी चीज को तो आप कितना देख सकते हैं narrow field of view रहेगा तो थोड़ा experience है वो इतना अच्छा नहीं जो मुझे अच्छी चीजें लगी जैसे कि यार यह light weight है इनोंने बता है कि 75 gram इसका weight रहेगा तो AR glasses आप अगर पहन रहे हैं अगर पहन रहे हैं तो जितना light weight हो उतना जादा बेटर है तो यहां पर आपको सिरफ 75 gram का यहां पर weight मिलता है जो कि मुझे लगता है कि काफी सही अब इसका जो price की मैं बात करूँ तो obviously इसका price है जिस तरह की technology अभी है थोड़ा हाई रहने वाला है इंडिया में पहले होंगे जो इस तरह का कोई भी technology अभी launch करेंगी जियो तो मुझे लगता है कि price थोड़ा हाई रहने वाला है और बहुत सारे हम में से जो लोग है वो इ वीडियो कांफेंसिंग वाला करते है तो वहां पर यह जो काफी यूसफुल रहने वाला है तो आप उन एरिया में यह जो AR glasses उसे यूस करता हूँ मेरे खाल से काफी जादा देखेंगे लेकिन स्टिल जब यह launch होंगे तो इसके price के हिसाब से अगर मैं इसको अफोड़ कर तो मैं इसको खरीदूंगा उसको वीडियो भी बिनाऊंगा तो उसको देखना होगा तो यह चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बाकि आपको कैसा लगा यह जी होगा AR glasses मुझे जरू बताना कॉमेंट सेक्शन में और अगर आपको वीडियो पसंदा है तो प्लीज वीडियो क तो मिलते हैं सी तरह की एक वीडियो के साथ और मैं आपको मिलूँ अगली बार